नमस्कार, एक बार फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, काजल राघवानी ने बदला अपना नियत, सपने दिखाती खेसारी को और रहती पवन पर। जी हाँ, अगर इस टाइटल को आप अभी तक नहीं समझे हैं तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, आपको सब समझ आ जाएगा कि मैं क्या बोलने वाला हूँ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा अपील है आप सभी से कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। दोस्तों, आपको याद होगा जब काजल राघवानी खेसारी लाल यादव का बर्थडे विश की थी और उससे पहले भी खेसारी लाल यादव के बहुत सारे गाने पर काजल राघवानी रील वीडियो बना रही थी, जिसे देखकर बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे फैन लोगों को ये उम्मीद जगा था कि काजल राघवानी शायद फिर से खेसारी जी के साथ नज़र आ सकती है, शायद टूटा हुआ जोड़ी फिर से वापस जुड़ सकता है और ये दोनों लोग एक साथ में काम कर सकते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। काजल राघवानी के अंदर क्या चल रहा है, उनके नीयत में क्या है, ये तो कोई नहीं बता सकता है। लेकिन हाँ, फैन लोगों का कहना है कि काजल राघवानी खेसारी फैन को सपने दिखा देती है, लेकिन रहती पवन सिंह के साथ है, पवन सिंह को ज़्यादा सपोर्ट करती है, लोगों का कहना है और कुछ फैन लोगों का कहना है। फिलहाल आप क्या सोचते हैं काजल राघवानी को लेकर, कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।